PG welcome you in PG point. देखिए अब आपकी यूनिट वन कंप्लीट हो गई है, हम्म, उसका एक टॉपिक बचा है आपका नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। सो मैंने सोचा ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है तो इसको ना हम कुछ स्पेशल बनाते हैं। ये टॉपिक ना एक बहुत अल्टीमेट पीडीएफ के साथ में डिज़ाइन करेंगे और उसके बाद में जिस टॉपिक को हम लोग मैराथन के रूप में कवर करेंगे क्योंकि बहुत बड़ा टॉपिक है, और ये हम लोग 26 जनवरी के उपलक्ष्य में एक मैराथन के रूप में लाइव पढ़ाई करेंगे। ठीक है, समझ गए? तो 26 जनवरी को आपको हम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो लागू हुई है वो पढ़ाएंगे और उसके बाद में उसको और स्पेशल बनाने के लिए हम इसका सेशन लाइव करेंगे, मैराथन के रूप में ये क्लास आपकी जाएगी। तो टाइमिंग क्या है वो मैं आपको बाद में बता दूंगी टेलीग्राम पे, और जो बच्चे हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं वो फटाफट से लिंक के माध्यम से देखिए, आपको एक ब्लू कलर के लिंक दिख रही होगी ना लाइव चैट में ऊपर यहाँ पर, है ना, तो वहां से आप जुड़ सकते हैं जहां पर आपको सारी पीडीएफ वगैरह सब मिल जाएंगे। सो हम लोग अब शुरू करेंगे अपने यूनिट टू। यूनिट वन आपकी कंप्लीट हो चुकी है, यूनिट टू है आपकी सामाजिक रूप से वंचित बच्चों के लिए समावेशन, है ना। उसके बाद यानी कि inclusion for socially disadvantaged children. So उसका टॉपिक वन आपका क्या है, वंचित बालक। तो आइए शुरू करते हैं, है ना। और उसके बाद में जो बच्चे नए हैं वो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे और उसके बाद में हम लोग ये ये यूनिट कंप्लीट करके फटाफट से यूनिट थ्री भी शुरू करेंगे। बहुत जल्दी आपका ये हम कोर्स ये जनवरी में ही मान लीजिए कंप्लीट कराने का हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि इसी जनवरी तक आपका ये समावेशी शिक्षा कंप्लीट करवा दें हम, है ना। और फिर देखिए जरा फटाफट से कि वंचित बालक यानी डिप्राइव चिल्ड्रन वे बालक होते हैं जो प्रायः कुछ विशिष्ट सुविधाओं से वंचित कर दिए जाते हैं। वंचन के कारण इनमें अनेक कुंठाएं जन्म ले लेती हैं, जो अनेक बालक सामाजिक एवं संवेगात्मक रूप से वंचित हो जाते हैं तथा उनमें आंतरिक तनाव होता है, जिसमें जिससे वो भय, चिंता, व्यग्रता, व्याकुलता आदि से ग्रसित हो जाते हैं, वंचित बालक कहलाते हैं। अब वंचित बालक के क्या कौन कौन से प्रकार के होते हैं? एक होता है सामाजिक वंचन यानी सोशल डेप्रिवेशन, एक होता है आपका संवेगात्मक वंचन यानी कि इमोशनल डेप्रिवेशन। जो सामाजिक वंचन वाले बालक होते हैं वो क्या अपराधी बालक जैसे कि डिलिंक्वेंट चाइल्ड। मादक द्रव्य सेवन करने वाले बालक आपके संवेगात्मक वंचन के अंतर्गत आते हैं, ड्रग एडिक्टेड चिल्ड्रन। ठीक है, तो इनके बारे में भी हम हम लोग थोड़ा सा डिटेल में भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले ऐसे बच्चे, मैम वंचित बालक का मतलब पहले आप बताइए। तो देखो ऐसे बच्चे जैसे मान लीजिए उनको वो उनके पास किसी चीज़ की कमी है, ऐसे सोचो जैसे आपके साथ का कोई बच्चा है स्कूल टाइम पे आप जब जाइए एक बार तो देखो कुछ बच्चों के जो संस्कार होते हैं, जो चीज़ें होती हैं वो बहुत अच्छी होती है, तो उनको फील नहीं होता है। हम नॉर्मली भी बच्चों को बता रहे हैं कि कैसा फील होता है। जैसे मान लीजिए सामने वाला बढ़िया बॉटल लेकर के आ रहा है, बढ़िया बैग लेकर के आ रहा है, है ना, बढ़िया कार से आ रहा है स्कूल, तो जो जो बच्चा नॉर्मली है उसको लगेगा कि यार देखो इनकी किस्मत कितनी अच्छी है, है ना, उससे सब लोग बात कर रहे हैं, उससे वो सबको पार्टी दे रहा है, ठीक है, और हमसे कोई बात नहीं कर रहा है, है ना, क्योंकि हमारे पास इतना है नहीं कि हम इसको इन्वेस्ट कर पाए। तो ये सब चीज़ें इन सबसे रिलेटेड कुंठाएं होती हैं। दूसरी चीज़ें क्या होती है, जैसे कुछ कोई किसी चीज़ के कारण कोई काम नहीं कर सकता है, not able है, तो उसके कारण भी बच्चे के अंदर कुंठा जन्म ले लेती है। तो अब देखो, सामाजिक रूप से ये बालक समायोजित नहीं हो पाते हैं, मतलब इनके अंदर समायोजन नहीं हो पाता है, इनका व्यवहार आक्रामक अपराधियों जैसा अथवा संकोची हो जाता है। मतलब या तो ये बहुत संकोच करेंगे चीज़ों को, जैसे काम करने में ना संकोच करेंगे, कहीं स्पीच देना है तो संकोच करेंगे, हम्म, या फिर अपराधियों जैसा कोई काम करेंगे। सामाजिक एवं संवेगात्मक रूप से बाधित बालक वे होते हैं जो प्रायः असमायोजित होते हैं। अतः विभिन्न प्रकार की सामाजिक एवं संवेगात्मक विविधताओं के कारण इनमें विभिन्न बाध्यताएं जन्म ले लेती हैं, जो प्रायः बालक के विकास पर प्रतिकूल प्रभाव डालती हैं। वे प्रायः अपराधी हो जाते हैं एवं मादक द्रव्यों का सेवन करने लगते हैं। पहले तो उन्होंने जैसे मान लिया कि कोई अपराध कर दिया, ठीक है, उसके बाद उन्होंने क्या किया, सिगरेट और ये सारी चीज़ें जो होती है ना, इनका प्रयोग करने लगे, है ना। इन विविधताओं के कारण निम्न प्रकार के बालक हो जाते हैं। कैसे, मतलब अलग अलग चीज़ें होती हैं ना, जैसे कुछ अपराधी बालक हो गए, कुछ बालक ऐसे होते हैं जो सिर्फ नशा वशा छोटी उम्र से करने लगते हैं, है ना। जैसे अब सीधी सी बात है भाई, माँ बाप काम पे जैसे चले गए, है ना, और उसके बाद में बच्चे की सोसाइटी बन गई, वो बड़े लोगों के साथ में, गंदे लोगों के साथ में रहने लगे, है ना, उन पे कोई ध्यान नहीं दे रहा है, धीरे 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 करके बच्चा इन सब चीज़ों का सेवन करने लगा, तो वो भी बालक कैसे हो जाते हैं, कैसे हो जाते हैं, तो कुसमायोजित हो जाते हैं। तो इसमें इसलिए इनको दो प्रकार से विभाजित कर दिया, एक होता है आपके अपराधी बालक, दूसरे होते हैं ड्रग एडिक्टेड यानी मादक द्रव्य सेवन करने वाले बालक, ठीक। अब समझो जरा वंचित बालकों का पहले अर्थ क्या होता है। सबसे पहले ही आपको ये समझना है कि वंचित मतलब वंचित बालक का मैम मीनिंग क्या है एक्चुअल में। तो समझो जरा, अब वंचित बालकों की क्या विशेषताएं होती हैं हम अब आपको ये भी बताएंगे, इनकी पहचान आप कैसे करेंगे ये भी बताएंगे। सो बस आज आपको यही पढ़ना ही है, तो आराम से मेरे साथ में पढ़ते रहो। देखो क्या बताया गया कि वंचित बालक यानी डिप्राइव्ड चिल्ड्रन विशिष्ट बालकों की ही एक श्रेणी है जिसकी उत्पत्ति सामाजिक, आर्थिक तथा सांस्कृतिक विषमताओं के कारण होती है। ये इनकी जो आ, मतलब इनका जो जन्म होता है वो ऐसा नहीं है कि इनको हाथ नहीं है या ये ब्लाइंड है इस वजह से डिप्राइव्ड है, नहीं, इनकी जो उत्पत्ति है अर्थात ये जो इनके अंदर की चीज़ें सब पैदा होती हैं वो या तो सामाजिक या आर्थिक या सांस्कृतिक विषमताओं के कारण होती हैं, है ना। ऐसे समझो जैसे आर्थिक जो है विषमता है, अब उसको लगेगा यार मेरे पास भी ये चीज़ होनी चाहिए, उसने सोचा कि ये वाला काम अगर हम ये मर्डर कर देंगे तो मेरे पास इतने रुपए आ जाएंगे तो हम ये काम कर ले जाएंगे। तो धीरे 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 करके ऐसे चीज़ों के साथ जब बच्चों को ऑप्शन मिलते रहते हैं और वो गलत संगति में बढ़ जाते हैं, है ना। तो इस वजह से वो बालक क्या कहलाएंगे, वंचित बालक कहलाएंगे। निरंतर वैज्ञानिक, तकनीकी तथा आर्थिक प्रगति के बावजूद हमारे समाज के विभिन्न वर्गों में बहुत ही असमानता क्या है, विद्यमान है। एक वर्ग बहुत ही संपन्न तो दूसरा वर्ग बहुत ही विपन्न है। दूसरे वर्ग के बालक अनेक प्रकार की सामाजिक, आर्थिक व सांस्कृतिक सुविधाओं से वंचित रह जाते हैं।
ये है, इन सुविधाओं की कमी के कारण उनका विकास सामान्य बालकों की तरह नहीं हो पाता एवं उनका विकास क्षमता रहते हुए भी अवरुद्ध हो जाता है। इस प्रकार समाज में रहते हुए किसी बालक को जब उसकी सामाजिक, आर्थिक और शैक्षिक अवस्थाओं की पूर्ति, आवश्यकताओं की पूर्ति ना हो सके, उन सुविधाओं से वंचित रहना पड़े, तब उसे वंचित बालक कहते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि इनकी बुद्धि, इनके पास बुद्धि नहीं है या इनके पास कोई शारीरिक दिक्कत है, नहीं, ये सब कुछ फिट एंड फाइन है, जैसे हम लोग वैसे वो लोग। लेकिन अब इनको इनको, इनके पास कमी किस चीज़ की रही? तो इनको देखो सबसे पहले सोशल सोशल नॉलेज नहीं मिला, दूसरा इनके पास इकोनॉमिकली वीक रहे, है ना, तो ये गलत संगत में पड़ गए। और उसके बाद में सबसे बड़ी बात, ये शिक्षा से दूर रहे, अर्थात इनकी जो बेसिक एजुकेशन थी वो नहीं कंप्लीट हो पाई, है ना। तो इस वजह से इनके अंतर्गत ऐसी चीज़ों का डेवलपमेंट होता है और इसीलिए ऐसे बालकों को क्या कहते हैं हम, वंचित बालक कहते हैं। एक बार अगर बढ़िया लग रही हो क्लास, सब कुछ समझ में आ रहा हो, तो फटाफट से सेशन को लाइक कर दो, है ना। हम तो चाहते हैं कि आज ही आपके यूनिट का 2.1 कंप्लीट करके कल 2.2 शुरू कर दें, है ना। तो बस आप अपना विश्वास बनाए रखिए, जल्द ही हम लोग कंप्लीट करेंगे अपना ये टॉपिक, है ना। वंचित बालकों की विशेषताएं क्या होती हैं? सबसे पहले इसमें मनोसामाजिक विशेषताओं की यदि बात करो तो सबसे पहले इन बालकों में समायोजन का स्तर निम्न होता है। समायोजन का स्तर का मतलब जैसे आ, ऐसे समझिए आप, जैसे हमने कहा कि चलो कोई, जैसे आप हैं, ठीक है, आपके पास मान लीजिए आज आप बीएड की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, अब आपको जो है बहुत बढ़िया एक ड्रेस लेने का मन है, आपके यहाँ फैमिली में शादी है, अब आपको बढ़िया यार, अब आपकी स्कॉलरशिप भी मान लो नहीं आई, आपको सेकेंड ईयर की या सेकंड सेमेस्टर की या थर्ड सेमेस्टर की फ़ीस भी सबमिट करनी है तीस चालीस हज़ार रुपये। आप सोच रहे हैं यार ड्रेस लेने से बेटर है, पढ़ाई ज़्यादा ज़रूरी है, चलो, तो आपके अंदर क्या आ जाएगा, एक प्रकार का समायोजन आ गया कि नहीं यार ये नहीं ठीक है, हम ना पहले फ़ीस भर देते हैं, पहले पढ़ाई कर लेते हैं, ड्रेस व्रेस तो बाद में भी खरीद के पहन लेंगे, शादियाँ पार्टियाँ तो बाद में भी होती रहेंगी। तो ये क्या, ये समायोजन है। लेकिन वो बच्चे क्या होते हैं, उनके अंदर समायोजन स्तर क्या होता है, बहुत कम होता है। इनकी मित्रता प्रायः ऐसे बालकों से होती है जो असामाजिक कार्यों में लगे होते हैं। इनकी इनकी सबसे बड़ी विशेषता ये होती है, इनकी जो दोस्ती होती है, जो फ्रेंडशिप होती है, वो ऐसे गंदे गंदे बच्चों से होती है, जैसे जो पहले से ही असामाजिक कार्य कर रहे हो, मतलब समझ रहे हैं ना कैसे कार्य, जैसे मान लिया कि चोरी करना है ना, कहीं कि भीड़ वाली जगह से चोरी करना चीज़ों को, और ऐसे बहुत से कार्य होते हैं ना, आप समझ सकते हैं सामाजिक कार्य, बहुत से ऐसे कार्य होते हैं, तो उनके साथ में इनकी दोस्ती को हो जाती है। जब इनकी उनकी जब ए, ए, एक वो आपने सुना हो ना, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। अब इसने सोचा कि यार देखो ये तो कुछ करता ही नहीं है और बढ़िया इसका समाज में मतलब लोग इसके दोस्त भी बहुत हैं, और इन्होंने क्या सोचा कि चलो यार कल से इनके साथ हम भी जाएंगे और हम भी वही काम शुरू कर देंगे। मतलब अभी तो ये असामाजिक थे ही थे, साथ में अब ये भी क्या हो गए, असामाजिक हो गए। क्यों? क्योंकि इनको लग रहा था इनके काम से हमको भी पद और प्रतिष्ठा मिल जाएगी। जबकि अब देखो इनमें असुरक्षा की भावना होती है। ये बालक सामाजिक रूप से हीन भावना से ग्रसित रहते हैं। ये संवेगात्मक रूप से अस्थिर होते हैं। इनमें क्या होता है, संवेगात्मक रूप से भी अस्थिर होते हैं। इनमें भविष्य की ओर दृष्टि का अभाव होता है। इनको अब सुनो, अब इनको ये नहीं पता कि चोरी अगर हमने की और अगर कहीं हम पकड़ लिए गए, है ना, तो फिर तो हमारी लंका लग जाएगी। इनको ये नहीं पता होता। अगर इनको इतनी ही अकल हो तो ये ये काम ही ना करें, है ना। लेकिन अब इन्होंने तो चोरी कर ली, इनको क्यों ये भविष्य नहीं देख रहे हैं कि अगर कहीं ट्रैकिंग हुई, कुछ हुआ, हम पकड़ लिए गए तो हमारी लंका लग सकती है। इनको ये एहसास ही नहीं है। तो मतलब इनको भविष्य की ओर क्या होता है, दृष्टि का अभाव होता है, ये अपना फ्यूचर नहीं देख पाते। शैक्षिक विशेषताओं की यदि बात की जाए तो इनमें निम्न बौद्धिक स्तर पाया जाता है। ये बालक हीन भावना के कारण शिक्षा में उचित प्रदर्शन नहीं कर पाते। इनको लगता है ठीक है, ये पढ़ लिख के ही कौन सा बहुत बड़ा तोप चला लेंगे, वो पता है पढ़ने लिखने में कितना क्या रखा है, है ना, तो इस वजह से ये पढ़ाई नहीं कर पाते। ये बालक प्राय अंतर्मुखी, निराशावादी और रूढ़िवादी होते हैं, मतलब पहले ही से एकदम डीमोटिवेट होते हैं। आप इनको कितना भी मोटिवेट करेंगे, अरे मैम ठीक है वो सब हमको पता है, हमको आप ना बताइए, कोई इस तरह कह देंगे आपसे। बहुत निराशावादी होते हैं ये। इनमें चिंता व भय की मात्रा अधिक होती है, इनको चिंता भी होती है और डर भी बहुत होता है। शैक्षिक क्षेत्र में वंचन के कारण ये प्रायः कुंठा से ग्रस्त होते हैं, मतलब कुंठा समझ रहे ना, वो ऐसा कर रहा है, हम ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे हैं। विद्यालय क्रियाओं में भाग लेने से कतराते हैं। अभी कोई स्कूल में फंक्शन है, बोल दिया जाए कि बेटा अब आपको स्पीच बोलनी है, तो वो स्पीच बोलनी है के कारण कहो चार दिन पहले स्कूल ना आए फंक्शन से और फंक्शन के बाद चार दिन तक ना आए, है ना। विभिन्न वंचन से बालक के शैक्षिक विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। अब देखो इनकी पहचान कैसे करेंगे आप, देखो इनकी पहचान ऐसे करेंगे, वंचित बालकों की पहचान उनकी शिक्षा के लिए आवश्यक है। हमारे देश में जाति, धर्म, जनसंख्या आदि के आधार पर वर्ग विशेष को पिछड़ा मान लिया जाता है और इन वर्गों से आने वाले बालकों को वंचित बालक भले ही उनके विकास के लिए सारी सुख सुविधाएँ उपलब्ध हों, जो कि उचित नहीं है, बल्कि वंचित बालक की पहचान परिवार की सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक और शैक्षिक स्थिति एवं उसकी स्वयं की स्थिति के आधार पर पहचान की जानी चाहिए। इसके अतिरिक्त इनकी पहचान के लिए अनेक प्रश्नावली उपलब्ध है, जिनमें से कुछ पहली होती है आपकी दीर्घकालिक वंचन मापनी यानी मिश्र एवं त्रिपाठी, दूसरी सांस्कृतिक वंचन मापनी सामंत और रथ, तीसरी है आपकी सांस्कृतिक निर्धारक मापनी एडी शर्मा। यदि विद्यालय में प्रवेश के समय बालक इस प्रकार का परीक्षण कर लिया जाए तो बालकों की शिक्षा की व्यवस्था आसानी से की जा सकती है। अब देखो जरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि वंचित बालकों के लिए अनुदेशन की रणनीतियां यानी instruction strategies for disadvantages drive deprived children. इसमें क्या है कि विद्यालय में बालकों का प्रवेश वर्ग भेद को समाप्त करके किया जाना चाहिए। देखो ये हम लोग उसको कैसे सुधार सकते हैं, इवन हम टीचर्स की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी। देखो एक टीचर्स ही मेन है, बच्चे का एडमिशन अगर ऐसे बच्चे का एडमिशन हो गया तो एडमिशन तो मैनेजमेंट में कर लिया, मैनेजमेंट ने एडमिशन कर लिया, लेकिन ये ड्यूटी किसकी है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है कि उसके अंदर से निराशावादी, कुंठा, है ना, और असामाजिक तत्वों को बाहर करना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है फिर एक शिक्षक की, है ना। तो अब ये आपको कैसे मैनेज करना है, क्या करना है, तो देखो सबसे पहले तो इनका जो प्रवेश करना है, मतलब जब इनका एडमिशन हो तो वर्ग भेद को समाप्त करके करना चाहिए, है ना। सभी वर्गों के बालकों के शिक्षा का समान अधिकार मिलना चाहिए। वंचित बालकों को समुचित विकास के लिए न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति की जानी चाहिए। इसके लिए सरकार द्वारा इन्हें आर्थिक सहायता देनी चाहिए, मतलब सरकार की तरफ से भी इनको स्कॉलरशिप वगैरह प्रोवाइड करनी चाहिए। साथ में विद्यालय में इनके साथ समानता का व्यवहार किया जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि बच्चा उद्यमी है, बच्चा उद्दंड है, या बच्चे ने ऐसा कोई कार्य कर दिया मान लीजिए पहले, तो आप उसको जो है गलत नज़रिए से देख रहे हैं, बच्चे ने चोरी कर दी, मान लीजिए किसी के बैग से पैसे चुरा लिए हैं, ठीक है, तो अब उसको सब बच्चे टील कर रहे हैं कि ए ये तो चोर है, चोर है, है ना। एक वो हो जाता है ना, हम इसके पास नहीं बैठेंगे, इसने उससे उसके पैसे बैग से पैसे चुरा लिए थे, है ना। ये टीचर्स भी उसको गलत दृष्टिकोण से देख रहे हैं। नहीं, बजाय इन सब चीज़ों के आपको उसको समझाना है। और छोटे बच्चों में ये थोड़ा सा हो जाता है, ठीक है, और जो थोड़ा सा वंचित हैं तो उनके साथ तो होता ही है। फिर देखिए इनके साथ प्रेम, सहानुभूति तथा सहयोगपूर्ण का व्यवहार करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप इनकी बच्चों की लंका लगाना शुरू कर दें, है ना। बच्चा छोटा है वो और डर जाए, फिर वो सोचेगा अरे ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, एक समय ऐसा आ जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा वो पता है क्या सोचने लगेगा, चलो यार चोरी वोरी करो, मैम कौन सा, सर कौन सा कुछ कह लेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, लंका ही तो लगाएंगे, इससे ज़्यादा क्या कर लेंगे। जैसे जब बच्चा बहुत इरिटेट हो जाता है तो देखो आप क्या कहेगा, कहेगा हम नहीं करेंगे वर्क, हम नहीं देंगे टेस्ट, नंबर आएंगे कम, आने तो ज़्यादा से ज़्यादा मारेंगे ही तो, मार तो डालेंगे नहीं कोई, ऐसा कहने लगता है ना। तो ये सब चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। तो इसलिए इनके साथ कैसा व्यवहार करेंगे आप, प्रेमपूर्ण, सहानुभूतिपूर्ण, सहयोगपूर्ण व्यवहार करना चाहिए। इनकी शैक्षिक एवं व्यवहारिक समस्याओं का समाधान किया जाना चाहिए। वंचित बालकों के अभिभावकों को शिक्षा के प्रति जागरूक किया जाना चाहिए। भाषा विकास पर जोर देना चाहिए। वंचित बालकों के पास सामान्य बालकों के समान पूर्व विद्यालय अनुभव, अधिगम योग्यता, रुचि, अभिवृत्ति और अभिप्रेरणा का अभाव रहता है। अतः इनके लिए उपयुक्त पूर्व विद्यालय शिक्षा की व्यवस्था की जानी चाहिए, जिससे कि वे अपनी अयोग्यता तथा कमियों से छुटकारा पा सके। आई बात समझ में? अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, रुकिए वेट। अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ से आपको पढ़ाते हैं कि वंचित बालकों को आकर्षित करने के लिए तथा शिक्षा की परिधि में रखने के लिए सब निम्नलिखित प्रलोभन तथा छूट प्रदान करनी चाहिए। अब ये क्या होता है मैम, कैसे दिया जाएगा, हम बच्चों को कैसे मैनेज करेंगे। सबसे पहले अभिभावकों को आर्थिक सहायता तथा अभिप्रेरणा प्रदान करना, जिससे वे अपने बच्चों को विद्यालय भेज सकें, उनको निःशुल्क शिक्षा प्रदान करना। मान लीजिए बच्चा थोड़ा सा जैसे असामाजिक है, है ना, वंचित है चीज़ों से, तो सबसे पहले आप उनके पेरेंट्स को मोटिवेट करिए, है ना, कि लर्निंग बहुत ज़रूरी है, है ना। उनको सबसे पहले मोटिवेट करना है आपको, एक टीचर को, एक मैनेजमेंट को, एक क्या कहते हैं सर्वे के माध्यम से भी आप कह सकते हैं, या पीटीएम के माध्यम से। मान लीजिए बच्चा गलत दिशा में है तो आप पहले तो उनके जैसे बहुत पेरेंट्स होते हैं ना, जहाँ जाना है जाएँ, है ना, जो मन हो सो करें, हमारे कहे मान के नहीं रह गए हैं, जहाँ मन आता है वहाँ घूमा करते हैं। बिटिया मैम मैम जैसे आप हैं, ठीक है, मान लीजिए, तो आपसे इन ऐसे बच्चों के पेरेंट्स कैसे बात करेंगे, बिटिया अब हम का बताइए, कुछ करते नहीं घर में, इन ते चाहे जो उनका हो बातें नहीं मानत हमरी, कहे मान के नहीं देंगे, सुबह निकल जावत, बतावत स्कूले जा रहे हैं, स्कूल जात नहीं, पता नहीं वैसे कहाँ चले जात, शाम कहीं घरे आते हैं और पता नहीं दिनामान कहाँ रहा, ऐसे करके बात करेंगे आपसे जब, तो आपको इनको सबसे पहले मोटिवेट करना है। भाई अगर पेरेंट्स डिमोटिवेट है तो सीधी सी बात है बच्चा तो डिमोटिवेट होगा ही होगा ना। तो सबसे पहले आप इनको मोटिवेट करेंगे कैसे कि आंटी आप ऐसा करिए ना कि सबसे पहले तो ना इनको आप सुबह किसी के हाथ स्कूल भिजवाइए, है ना। उसके बाद में स्कूल के बाद में जब ये घर आएँ तो आप किसी को भेज दीजिए, है ना, फिर ये इनको यहाँ से घर लेकर के जाएँ और उसके बाद में आप इनको आराम से खाना पीना दीजिए, सो जाएँ, कुछ काम वाम हो घर का वो करवाइए। उसके बाद में फिर इनसे बोलिए पढ़ने के लिए बैठे, ऐसे करके। और पढ़ाई लिखाई बहुत ज़रूरी है, ये है वो है, बच्चों को थोड़ा सा प्रेशर बना के रखें, ये नहीं कि उसने कह दिया हम जा रहे हैं, बच्चा आपसे है ना कि आप बच्चे से हैं, है ना। सबसे पहले तो उनको आजकल के पेरेंट्स को यही सिखाने वाला है कि बच्चा आपसे है, आपके बच्चे आपसे हैं, ना कि आप बच्चे से हैं। अर्थात स्टूडेंट्स जो हैं वो पेरेंट्स से हैं, है ना, जो उनके चिल्ड्रन हैं वो पेरेंट्स से हैं, ना कि पेरेंट्स चिल्ड्रंस से है ना। आजकल तो फीलिंग यही आती है ना, बच्चों को जो पसंद होगा पेरेंट्स तो वही करने लगते हैं। भाई ब-, भाई बच्चे को अगर वहाँ जाना पसंद है तो पेरेंट्स वहाँ जाएंगे, बच्चों को जैसी मूवी देखना पसंद है पेरेंट्स भी वैसी मूवी देखेंगे। ये तो मतलब एक अलग ही लेवल हो गया है। तो सबसे पहले आपको पेरेंट्स को समझाना होगा। बोलो मेरी बात आपको समझ में आ रही है? अगर आ रही है तो एक बार फटाफट से सेशन को लाइक कर दो। किताबें तथा अन्य पाठ्य सामग्री तथा विद्यालय के अन्य आवश्यकताओं के लिए आर्थिक सहायता करना। अब देखो, अब उनकी मम्मी आपसे फिर से क्या कहेंगी, कहेंगी बिटिया देखो पढ़ाई लिखाई के कोनो फायदा है नहीं इनका, सब हमारा रुपया सब पानी में जा रहा है ना, ई ना पढ़ते हैं, किताबें इतनी महंगी महंगी खरीदो, कॉपी महंगी महंगी खरीदो, वही के बाद में ये तो इतना बनाए बनाए भाई दे रहे हैं, तो बिटिया ऐसे कैसे काम चलिए बताओ, हम पंचे इतने अमीर तो हैं नहीं, जो थोड़ा बहुत है वही तो पढ़ा रहे हैं, वही के बादों मैया पंचे पढ़ी नहीं रहे हैं, बताओ बिटिया अब जाऊन जाऊन इनकी किस्मत, कितना इतना डीमोटिवेट पेरेंट्स होते हैं। एट लास्ट कहते हैं कि भैया बिटिया जाऊन इनकी किस्मत में हो या वह हो, अब ज़्यादा हम ये सब बिटिया नहीं कह पे। सबसे पहले आपको समझाना है कि नहीं नहीं पैसे की बात नहीं है, मतलब ऐसी व्यवस्था देनी है उनको कि विद्यालय से जो पाठ्य सामग्री है, जो सहायता सामग्री है, वो किताबें सब निःशुल्क देनी है आपको, जिससे पेरेंट्स जब मोटिवेट हो जाएंगे तो बच्चा अपने आप मोटिवेट होगा। पढ़ाई में अपेक्षित उन्नति प्रदर्शित करने पर छात्रवृत्ति व अन्य पुरस्कार का लाभ देना होगा। आप उनको समझाइए कि देखो आंटी अगर ये पढ़ लिख गए हैं तो दस हज़ार रुपया में जो है खाते में आ जाए, स्कॉलरशिप आ जाए, अगर इनके इतने परसेंटेज आ गए हैं, अगर ये हो गया, अगर तो आपको उन्हीं की भाषा में उनको बहुत अच्छे से समझाना होगा, है ना। अब बच्चा पेरेंट्स क्या सोचेंगे, अच्छा दस हज़ार रुपये आएंगे, चलो इसको पढ़ा देते हैं, दस हज़ार रुपये आएंगे, उसके बाद में इनके आगे ये पढ़ाई उसे करवा देंगे, उसके बाद में इसी से इनको ये दिला देंगे वो, मतलब कुछ भी वो सोच सकते हैं ना बच्चे। बढ़िया, और बच्चे को थोड़ा लालच दे देंगे कि आप अगर इतने परसेंटेज ले आते हैं, ये हो जाता है, तो आपको बढ़िया से पढ़ाई करने के लिए एक एंड्रॉयड फ़ोन दिला देंगे, है ना, ये टैब दिला देंगे, ऐसे करके भले ही आप उसको आगे चल के टैब ना दिलाओ, लेकिन उसको एक लालच टैब का दे दिया ना, अब वो पढ़ाई में शाम दाम दंड भेद दस अस्सी परसेंट लाने के लिए लगा देगा, ठीक है।
उसके बाद में वंचित बालकों की आवश्यकता तथा वातावरण की स्थिति के अनुसार अवकाश प्रदान करना, जैसे बड़ी फ़सलों के बीज बोने व काटने के समय अवकाश की व्यवस्था जिससे बालक परिवार का सहयोग कर सके। देखो, ऐसे जो फैमिली होती है ना, उनके सीधी सी बात है, कृषि प्रधानता देश है अपना तो उस समय जैसे जब बीज बोने होते हैं, कटाई का समय होता है ना, कटाई का, है ना, जब फ़सल तैयार हो जाती है तो ऐसे समय पे बच्चों को ये नहीं कि आप बोलो ज़बरदस्ती नहीं स्कूल आना है वरना नाम काट दिया जाएगा, आप उससे ऐसा र्यूडली बिहेवियर नहीं कर सकते। बच्चों को एक महीने की छुट्टी दे, आप आराम से खुशी खुशी उसको छुट्टी दे दो, उससे क्या होगा, बच्चा भी खुश है ना, और फैमिली मेंबर्स भी खुश, अरे वाह मैम कितनी बढ़िया है, मैडम सब हमारी बात मानती हैं, पेरेंट्स यही कहेंगे आपसे, है ना। समय आप उस बात को मेरी कनेक्ट कर पा रहे हैं ना वहाँ तक जहाँ हम आपको पहुँचाना चाह रहे हैं, ठीक है, वेरी गुड। सो एक बार फटाफट से सेशन को लाइक भी करते चलो भाई। इलेवन पॉइंट देखिए, वंचित बालों के लिए विशिष्ट विद्यालयों की व्यवस्था करनी चाहिए। इन विद्यालयों में वंचित बालों की कमियों को दूर करने के लिए विशेष पाठ्यक्रम, विशेष शिक्षण विधि, विशिष्ट शिक्षक की व्यवस्था होनी चाहिए। इन विद्यालयों में बालक की शिक्षा प्राप्त करने की समय अवधि सीमित होनी चाहिए, जिससे बालक अपनी कमी को दूर करके मुख्य धारा में के विद्यालय में सामान्य बालकों के साथ प्रतियोगिता करने के लिए सम्मिलित हो सके। ठीक है, तो इस प्रकार यह कह सकते हैं कि शिक्षा शास्त्रियों तथा समाज शास्त्रियों का दायित्व वंचित बालकों की शिक्षा की दिशा में जन चेतना को जागृत करना है तथा उन उपायों की खोज करना है जो समाज तथा संस्कृत के विशिष्ट संदर्भ में वंचन से प्रभावित बालकों को उनकी क्षमता के अनुसार अवसर दे सके। इस दिशा में विशेष कार्य करने की आवश्यकता है। देखो फटाफट से अब समझो बात को, ये चैप्टर ये 2.1 तो आपका हो गया कंप्लीट, है ना। अब 2.2 हम आपको कल शुरू कर देंगे। पीडीएफ के लिए आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से जुड़ जाइए। देखो TELEGRAM CHANNEL ये है आपका PG Point के नाम से, आप या तो PG Point सर्च कर लो या तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा, या आपको देखो ब्लू कलर का एक ऊपर दिख भी रहा होगा, है ना। तो यहाँ से आप हमारे TELEGRAM CHANNEL से जुड़ सकते हैं और वहाँ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ मिल जाएगा। एक काम आपको करना है, आपको हमने एक टारगेट दे रखा है ट्वेंटी फोर फेब तक आपको टेन के सब्सक्राइबर्स करवाने हैं चैनल के। अगर नहीं हुए तो भी कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी अगर आप करवा सकते हैं तो ये मान के चलिए बहुत अल्टीमेट कुछ हो सकता है, है ना। तो सबसे पहली बात तो आपको डेली चेक क्या करना है, कमेंट्स करना है, नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है, पुराने हैं तो और नए हैं तो तब भी आपको शेयर मैक्सिमम करना है, है ना। चाहे जैसे एक सब्सक्राइबर आपको बढ़वाना है, है ना, चाहे आप किसी आ, एक फैमिली में फाइव फ़ोन होते हैं नियर अबाउट, तो आप किसी से भी कह सकते हैं, आपके इतने दोस्त होंगे उनको शेयर कर दो। कुल मिला के सब्सक्राइबर्स टेन के करवाने हैं एट एनी हाउ वाला सीन। सेशन को लाइक करना ना भूलिएगा, और हमेशा हम जाते थे मैं आपसे क्या कहते हैं, अपनों के लिए। तो फटाफट से एक बार लिखना शुरू करेंगे आप अपनों के लिए। और आपको पता ही है एक क्लास आपकी शाम को चार बजे होती है एमसीक्यू सेशन की, जिसमें कल आपको हम यूनिट वन पढ़ा रहे हैं शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य। सो आप वहाँ आना नहीं भूलेंगे। एक क्लास आपकी शाम को छः बजे समावेशी शिक्षा की होती है, है ना। तो यहीं से करेंगे सेशन को एंड, मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से कल शाम चार बजे। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, meet up with you in the next class.